शुर्षक्ति संसार। यूट्यूव चैनले आपका स्वागत है। सावन मास में मंगला गोरी के पूजन और विधी कथा। सावन मास में जितने भी मंगलवार आए हैं उनमें रखे गए ब्रत गोरी ब्रत कहलाते हैं। यह वरत मंगलवार को रखे जाने के कारण मंगला गोरी वरत पहलाते हैं विधान प्रातहां ना धोकर एक चोकी पर सफेद लाल कपड़ा विछाना चाहिए सफेद कपड़े पर चावल से नो ग्रै बनाते हैं चाहिए तथा लाल कपड़े पर गेहूं से शोड़स माता बनाते हैं चोकी के एक तरफ चावल वेफूल रखकर गणेजी की स्थापना की जाती है दूसरी तरफ गेहूं रखकर कलस स्थापना की जाती है कलस में जल रखते हैं आटा का चो मुखी दीपक बना कर सोला सोला तार की चार बतियां डाल कर जलाते हैं सबसे पहले गणेजी का पूजन करते हैं पूजन करके जल, रोली, मोली, चंदन, सिंदूर, सुपारी, लौंग, पान, चावल, फूल इलाईची, बेल पत्र, फल, मेवा, तत और दच्छना चड़ाते हैं इसके बाद कलस का पूजन गणेज पूजन की तरहां किया जाता है फिर नोग रहत था सोड़श माता की पूजा करके सारा चड़ावा ब्रामन को दे दिया जाता है इसके बाद मिट्टी की मंगला गोरी बना कर उन्हें चल, दूद, दही, आदी से सनान करवा कर वस्त्र पहना कर रोली, चंदर, सिंदूर, मेंदी वे काजल लगाते हैं सोला परकार के फूल, पत्ते, माला चड़ाते हैं पांच परकार के सोला सोला मेवा, सुपारी, लोंग, मेहंदी, शीशा, कंगी वे चूड़िया चड़ाते हैं अब कथा कथा सुनकर सासु जी के पाउं छू कर एक समय एक अन खाने का विधान है अगले दिन मंगला गोरी का विसर्जन करने के बाद भोजन करते हैं उद्यापन की विधी सावन मास में मंगलवार को वरत करके के बाद इसका उद्यापन करना चाहिए उद्यापन में खाना वर्जित है मेंदी लगा कर फूजा करने चाहिए फूजा चार ब्रामोनों से करने चाहिए एक चोकी के चार कोनों पर केले के चार थंब लगा कर मंडप पर एक ओड़नी बांधनी चाहिए कलश पर कटोरी रख कर उसमें मंगला गोरी के उद्ध स्थापना करनी चाहिए साडी, नत, वै, सुहाग की सभी वस्तुमें रखनी चाहिए सावन के उपरांत कथा सुनकर आरती करने चाहिए चांदी के बरतन में आटे के सोला लड़ू रुपया एव साडी सासुजी को दे कर उसके प्यार चुने चाहिए फूजा कराने वाले पंडितों को भी भोजन कराकर दोती अंगोछा देना चाहिए अगले दिन सोला ब्रामनों को जोड़े सईद भोजन कराकर दोती अंगोछा तथा ब्रामनियों को स्वाग पिटारी देनी चाहिए स्वाग पिटारी में स्वाग का समान वै साडी होती है इसका सब करकने के बाद स्वाइम भोजन करना चाहिए बोलिए शंकर भगवान की जैए झाल